हेलो एवरीवन, हम आज की वीडियो में हम बात करेंगे FEDERAL EXCISE ACT 2005 के uh, एक पार्ट जो कि चैप्टर थ्री में OFFENCES AND PENALTIES के SECTION 19 का, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है और इसमें जो लोग एलएलबी भी कर रहे हैं उनके पास काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं इस तरह से इस पार्ट में से। तो इसलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं इस पर एक वीडियो बनाऊँ। तो सबसे पहले हम चैप्टर थ्री जो कि है FEDERAL EXCISE ACT का 2005 and which is OFFENCES AND PENALTIES, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ये एक नॉर्मल uh, जो कि लॉयर नहीं है उसको भी पता होना चाहिए जो बिजनेस कर रहा है, जो पाकिस्तान में कोई भी गुड्स या सर्विसेज मुहैया कर रहा है, तो क्योंकि उस पर uh, कितनी पेनल्टी लग सकती है अगर वो कोई भी ऑफेंस करता है। तो इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट सेक्शन है वो है SECTION 19, और SECTION 19 के अंदर जो है काफ़ी चीज़ें डिस्क्राइब करी गई हैं, सब लाइक 19 1, 19 2, 19 3 एंड 19 4। तो इसमें उन्होंने बता दी गई कि कौन कौन से ऑफेंसेस हैं जो कि यहाँ पे कोई भी अगर वो ऑफेंस करता है तो उसमें कितनी पेनल्टी लग सकती है। तो सबसे पहले मैं SECTION 19 शुरू करने से पहले मैं एक बात करूँगा जो कि इसमें वो बोलते हैं SECTION 4 एंड सब SECTION 1। तो इसमें तो सबसे पहले एक डेफिनेशन उन्होंने दी हुई है कि every registered person is liable for the filing of return and payment of duty. मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि आपको समझ ज़्यादा आ जाए। Every registered person is liable to, to the filing of return and payment of duty. अब यहाँ पे जो रजिस्टर्ड पर्सन है इसकी अगर मैं डेफिनेशन निकालूं कि इसकी क्या डेफिनेशन होगी, तो इसकी डेफिनेशन के लिए हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि जो रजिस्टर्ड पर्सन है ये कौन है। रजिस्टर्ड पर्सन तो वो है जो कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड है and the person who is liable to registered. Chapter 1 में इंफॉर्मेशन दी हुई कि कौन कौन से लोग हैं जो, जो कि लाइबल हैं कि उनको हर सूरत पे रजिस्ट्रेशन करवानी है। तो या तो उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा ली या अगर अभी तक नहीं कराई तो ये दोनों लोग इस डेफिनेशन में आते हैं रजिस्टर्ड पर्सन के। Every registered person is liable to the filing of return and payment of duty. और यहाँ पे बताने के लिए कि फ्रीक्वेंसी ऑफ रिटर्न क्या होती है, ये एवरी मंथ आपको रिटर्न फाइल करना होता है। जिस तरह सेल्स टैक्स में आप एवरी मंथ दे रहे होते हैं, इसी तरह आपको यहाँ पे भी एवरी मंथ अपनी जो रिटर्न है एफईडी का, FEDERAL EXCISE DUTY का, वो आपको देना है। तो अब हम आ जाते हैं SECTION 19 में, और सबसे पहले हम बात करेंगे SECTION 19(1 की। SECTION 19(1, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक हेडिंग दे दूँ OFFENCES की, और यहाँ पे एक हम हेडिंग दे देते हैं पेनल्टी की। ओके, नंबर वन पॉइंट अगर हम देखें OFFENCES में, तो उस पे वो कहते हैं नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न। अगर आप रिटर्न फाइल ही नहीं करते, नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न, अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं करा तो आप पे कितना फाइन है? आप पे फाइन है रुपीज फाइव थाउजेंड रुपीज का, जो कि आपको पे करना पड़ेगा, प्लस आपको रिटर्न भी फाइल करना है। ये फाइन वो नहीं है कि आपने रिटर्न फाइल नहीं करा, आपने फाइव थाउजेंड रुपीज दे दिए और अब आप बरी जमा हो गए, ऐसी कोई कहानी नहीं है। आपको रिटर्न भी फाइल करना है, प्लस आपको पेनल्टी भी पे करनी है हर सूरत में, that is rupees five thousand. Now second अगर हम आए तो उसमें वो बात कर रहे हैं कि फेल्स टू मेक पेमेंट, अगर आपने पेमेंट नहीं कर सके, लाइक आपने रिटर्न तो फाइल कर दिया, फिर उसमें आपका जो चालान बना उसमें आपको you are liable to पे, अगर आपने वो पे नहीं करा तो आप पे जो पेनल्टी है वो है दस हजार रुपए की और five percent, whichever is higher. अब ये कैसे डिसाइड होगा कि भाई whichever is higher, let suppose आपके टोटल एफईडी बनता है एक लाख रुपए का और उसका फाइव परसेंट अगर हम निकालें तो पाँच हजार रुपये, तो पाँच हजार और दस हजार में हायर कौन सी वैल्यू, दस हजार रुपये, तो आपको दस हजार फाइन देना है। बट इन अनदर केस अगर आपके पास टोटल एक्साइज ड्यूटी बन रही है तीन लाख रुपए की, तो उसका फाइव परसेंट जो है वो है फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है। तो फिफ्टीन थाउजेंड और टेन थाउजेंड में हायर कौन सी वैल्यू है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज की। Then you will have to pay fifteen thousand rupees as a penalty in case in the second offense under the section 19(1. That is, if you have filed a return but you are failed to make the payment at the given time. The third हमारा है, उसमें हम बात करते हैं कि आपने जो पेमेंट करी है वो विद इन फिफ्टीन डेज करी है आफ्टर लास्ट डेट, ठीक है। सेकंड में तो आप पेमेंट कर ही नहीं सके, उसको हम अज्यूम कर लेंगे कि आपने पंद्रह दिन के बाद पेमेंट करी, तो आपका सेकंड केस होगा। लेकिन थर्ड में अगर आपने लास्ट डेट के बाद फिफ्टीन डेज में पेमेंट करी है तो उसमें वो कहते हैं कि रुपीज हंड्रेड पर डे आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये जो केस है ये है आपका सेक्शन 19(1। अगर हम सेक्शन 19(1 को अगर हम खास तौर पे देखें तो ये आपका बिल्कुल इनिशियल केस है। इनिशियल केस लाइक जब हम रिटर्न फाइल करते वक्त अगर हमसे कोई प्रॉब्लम हो रही है, रिटर्न हम टाइम पे फाइल नहीं कर पा रहे, या हमने फाइल कर दी हम पेमेंट नहीं कर पा रहे, या अगर हम पेमेंट लेट कर रहे हैं, इनिशियल एक बेसिक चीज़ है, तो उसमें आप अगर पेनल्टी देखें तो पेनल्टी भी 5000, 10,000 और 5% और 100 रुपीज़ एक नॉमिनल एक तरह से चार्जेस हैं। तो यहाँ तक आपके पास है सेक्शन 19(1। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे सेक्शन 19(2 की।